जब जब इस बात का जिक्र होगा कि आधी रात को निकलकर अपने जनता के बीच पहुंचकर उनके समस्याओं का समाधान कौन करता था, तब तब लालू यादव के छोटे बेटे तेजस्वी यादव का नाम लिया जाएगा। कल रात को वो फिर से निकलते हैं और उसके बाद उन रैन बसेरों में पहुंच जाते हैं जिन रैन बसेरों का निरीक्षण उन्होंने एक दिन पहले किया था। तेजस्वी यादव ने अधिकारियों को इस बात का आदेश दिया था कि आप उन जगहों पर रैन बसेरा बनवाइए जहां पर लोग ज्यादा हैं और वो एक रैन बसेरा में नहीं रह पा रहे हैं। और उसके एक दिन के बाद तेजस्वी यादव इस बात का पता लगाने चले गए कि रैन बसेरा को लेकर जो आदेश उन्होंने दिया था, क्या उस आदेश का पालन हो रहा है। जब जब भाजपा के लोग इस बात पर आरोप लगाएंगे कि तेजस्वी यादव लालू यादव की तरह लोगों को लूट रहे हैं, तब तब तेजस्वी यादव की उन तस्वीरों को वायरल करके उन तक यह संदेश पहुंचाने का प्रयास किया जाएगा कि तेजस्वी यादव बतौर नेता जो कर रहे हैं वो वाकई में शानदार है। बिहार के लिहाज से सड़क सड़क पर जब आप निकलेंगे रात को तो कई रिक्शा वाले आपको दिख जाएंगे जिनके शरीर पर एक कंबल नहीं होगा और वो ठंड में ठिठुर रहे होंगे। और जब तेजस्वी यादव जाकर उनको इस बात का भरोसा देते हैं कि हमारी सरकार आपके लिए पानी का व्यवस्था करेगी, कंबल का व्यवस्था करेगी, आपको मुफ्त में बेड मिलेगा, और वो रिक्शा वाला मुस्कुराते हुए कहता है कि आप ही के सरकार में हुजूर हमको ये मिल सकता है, वरना अगर अभी नहीं मिला तो कभी नहीं मिलेगा। ये भरोसा तेजस्वी यादव कितना रख पाएंगे ये भविष्य की बात है, लेकिन तेजस्वी यादव लगातार दो दिन जब सड़कों पर निकलकर रैन बसेरों का निरीक्षण करते हैं तब अच्छा लगता है। लगता है उप मुख्यमंत्री साहब को बढ़िया से पता है कि बिहार के लोगों को क्या चाहिए। लगता है कि उनको ये पता है कि अगर सड़क पर निकलकर वो लोगों की समस्याओं का निदान करेंगे तब जनता उनको फिर से एक बार मौका देगी। और कल जब तेजस्वी यादव फिर से रैन बसेरा में पहुंच गए तब फिर से इस बात की चर्चा शुरू हो गई कि ये कोई पब्लिसिटी स्टंट नहीं है। अगर पब्लिसिटी स्टंट है तो विजय सिन्हा और सम्राट चौधरी ऐसा कोई पब्लिसिटी स्टंट काहे नहीं करते हैं? काहे कोई भाजपा का नेता बारह बजे रात को नहीं निकल कर जाता है और पांच हजार कंबल उन गरीबों में बांट देता है जिनके पास सोने के लिए बेड नहीं है, ओढ़ने के लिए चादर नहीं है, और वो रात कहां बिताएंगे ये कोई भी इसका तय जगह नहीं है। तेजस्वी यादव बार बार ये साबित कर रहे हैं कि अगर हमको कोई पद मिलेगा, अगर हम सरकार में रहेंगे तो हम उन गरीबों को देखते रहेंगे जिन लोगों को देखने वाला कोई नहीं है। पहले वो जाते हैं मछली बाजार में, मछली बाजार को तोड़ दिया गया था क्योंकि वहां पुल का निर्माण हो रहा था। उसी वक्त तेजस्वी यादव फोन करके अधिकारी को कहते हैं कि एक टेम्पोरी व्यवस्था करिए इन लोगों के लिए, और उसके बाद अधिकारी साहब जी सर जी सर कहते हुए कहते हैं कि हुजूर दो से तीन दिन में हो जाएगा। शायद वहां पर कोई भवन बना भी दिया गया है जहां पर जाकर मछली बाजार लगाया जाएगा। और उसके बाद तेजस्वी यादव उसी रूट से जाते हैं रैन बसेरा में। रैन बसेरा में जाकर तेजस्वी यादव इस बात का निरीक्षण करते हैं कि जो आदेश उन्होंने दिया है उस आदेश का पालन हो रहा है कि नहीं। आप समझ लीजिए कौन सा उप मुख्यमंत्री बिहार के इतिहास में ऐसा रहा है जो रात को दस बजे अब तक दस बार बाहर निकलकर यह चेक कर चुका है कि उसकी जनता कैसी है। तेजस्वी यादव पर आरोप बहुत लगाया जा सकता है, तेजस्वी यादव के रवैये पर बहुत आरोप लगाया जा सकता है, लेकिन तेजस्वी यादव जिस तरीके से निकलकर लोगों की मदद कर रहे हैं वो ये साबित कर रहा है कि वो Last section of the society के पास पहुंच कर रहेंगे और उनको पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता है। तेजस्वी यादव लगातार ऐसे निकलते रहेंगे, लोगों के दिलों में जगह बनाते रहेंगे और सिर्फ मछली बाजार और रैन बसेरों की बात नहीं है, तेजस्वी यादव अपने आवास से निकलकर उन लोगों से भी मिलते हैं जो उनके घर के बाहर चिल्लाते रहते हैं, नौकरी के लिए धरना प्रदर्शन करते रहते हैं। एक तरफ उनकी पुलिस लाठी मारती है, लेकिन दूसरी तरफ तेजस्वी आकर मलहम तो जरूर लगाते हैं। तेजस्वी यादव का ये जो काम है वो उनको इतना ऊपर ले जा सकता है कि बिहार के सबसे बड़े नेताओं के लिस्ट में उनका नाम लिखा जाएगा। ये भी लिखा जाएगा कि जब सारे नेता रात को ठंड में सोते हैं तब तेजस्वी यादव सड़क पर निकलकर एकदम से नायक माफिक उन लोगों से मिलते हैं जिन लोगों को जरूरत है। बाकी तेजस्वी यादव को बहुत बधाई, आपका ये रात में निकलना जनता के दिल में जगह बनाएगा और अगर आप वाकई में जो अधिकारियों को अपना बात कह रहे हैं उन लोगों ने सुनकर आपके बात का अनुपालन किया तो ये फिक्स हो जाएगा कि आपको बिहार के सत्ता से काबिज होने से कोई नहीं रोक पाएगा। बाकी इस पर कोई अपडेट आएगी तो आपको मुतला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।